हेलो स्टूडेंट वेरी वांब वालकम इन प्रैची फाउंडेशन ओनलाइन क्लासेज और स्टूडेंट आज हमारा चल रहा है मैनुफेक्ट्रिंग इंडस्ट्री का पार्ट नमबर टू यानि हमारा लेक्चर टू चल रहा है और बचों हम इसमें जो टॉपिक कवर करने व वर्ड जिसमें हम सिर्फ एक इंडस्ट्री को बहुत डीपली स्टूड़ी करेंगे और वो है आईरन एंड स्टील इंडस्ट्री ठीक है बचों तो यह लेक्चर आपको तब ही समझ में आएगा जब आपको लेक्चर नमबर वन की स्टूड़ी करके आओगे अगर नहीं कि पहले हम जानते हैं कि जब भी कोई इंडस्ट्री इंडस्ट्री की हमना डेफिनेशन पीछे लिख लिए थी पार्ट वन में इसलिए हम कुछ ऐसे टर्म पढ़ेंगे जो हम डिरेक्टली पढ़ते जाएंगे क्यों कि मैंने पीछे उसको बहुत डिटेल में समझा चुकी थ इंडस्ट्री जब किसी जगह पर सेट अप होती है जभी भी कोई इंडस्ट्री किसी भी जगह पर सेट अप की जाती है या सेट अप होती है तो उसकी कुछ नीड्स होती है जैसे उसको राव माटीरियल वहां पर आसपास अवेलेबल होना चाहिए वहां पर जो मशीन लग सबसे important investment के लिए money होना चाहिए manufacturing process यह अच्छा होना चाहिए और इसके अलावा बच्छों सबसे important है यहां पर skilled employees भी मिलने चाहिए तो यह कुछ सबसे बड़ी डिपेंडेंसी होती है जिस चीज़ वह डिपेंड करती है वह होती है उसकी location एक ऐसी location जहां पर यह सारी नीट्स यह जो हमने 6 नीट्स पड़ी ना विसक्स नीट्स यह उसकी पूरी हो जाए जिसके कारण वह अच्छा खासा profit जो है वह अर्ण कर पाए ठीक है तो इसी लिए industry खड़ी करने से पहले बहुत सारी planning की जरूरत होती है तो समझकर ही एक किसी जगा पर industry को लगाया जाता है तो अगर location को एक factor माल ले तो इस अधार पर ठीक है on the basis of location ठीक है तो इस अधार पर industry को तो category में डिवाइड किया गया है पहला geographical factor and second one non geographical factor तो पहले बात करते हैं कि geographical factor में क्या क्या चीज़ आती है simple सी बात है जैसा इसका नाम ही बता रहा है जो उसके physical चीज़ों को बताती है ठीक है जैसे कि land वहां का climate, availability of raw material, power, sources, sources यानि कि जहां से उसको raw material असानी से मिल सके ठीक है उसके अलावा non-government factor या sorry non geographical factor जिसमें पहले आएगा government की policies कि किसी अगर state में या किसी country में industries बहुत सारी है तो इसका मतलब वहां पर government की policies जो trade के लिए है business के लिए वो बहुत अच्छी है second capital for investment वो अच्छा होना चीए management, banking, labor, transport and insurance तो यह यहां पर differentiate कर दिया किस अधार पर location के अधार पर कि industry दो तरीके की हो सकती एक geographical factor उसको प्रभावित करते हैं और दूसरा जो है वो non geographical factor तो अभी तक हमने देखा कि एक इंडास्ट्री वहीं पर अपना setup करती है जहां पर यह above all जो अभी हमने पूरे पड़े जो आपको यह स्क्रीन पर दिखाई दे रहे है geographical और non geographical factor वो उसको मिलते हैं ठीक है तो वहां पर बहुत सारी सिर्फ एक आत्मी अलग-अलग तरह की अलग-अलग manufacturing वाली जो इंडास् जो और उस एरिया को जहां पर बहुत सारी यानि cluster group of industry बहुत सारी एक जगहा पर रहती है या setup की जाती है उसको बोलते है industrial reason ठीक है तो कुछ example ले लेते हैं किस चीज़ के industrial reason के जो ना भारत में है ना सिर्फ भारत में है पूरे all over the world के लेते हैं ठीक है some examples are किसके industrial reason के कहां के all over the world पहला है eastern reason जो कि कहां पर है North America Silicon Valley यह भी North America में हैं ठीक है western and eastern Europe, eastern Asia, southern and south eastern Asia, gulf region of west Asia, western and southern Africa, eastern region of south America तो यह कुछ ऐसे reason है जहां पर industrial reason है या कह सकते है कि above all जो geographical और non geographical factors इसको सब किसम मिलते हैं तो यहां पर बहुत सारी जो industries है वो set हो चुकी हैं अब अगर हम बात करते हैं भारत की तो भारत में जो industries है वो unevenly यानि कहीं पर जादा और कहीं पर कम distributed है उसका reason वही है कि कहीं पर उसको वो सारी चीज़े मिल पाती है कहीं पर नहीं मिल पाती है तो जहां पर नहीं मिलेगी तो वहां पर वो अपना loss करवाने के लिए तो नह इंडास्ट्री जो है वो unevenly distributed है ठीक है unevenly का मतलब होता है कहीं कम है कहीं जादा है जो depend करता है वहां पर availability of natural resources या फिर अब जितने भी उपर के factor है तो भारत में कौन-कौन से reason है कौन से reason किस reason के हम बात करें industrial reason की और industrial reason में बार-बार revise करवारी हो ताकि आपको अच्छे से हो तो पहला है मुंबई कुने reason second है हुगली reason थर्ड है बैंगलरू जो कि तमल नाडू reason ठीक है गुजरात यानि एंदावाद वडोदरा सूरत reason सोटनागपूर reason गुर्गाउन डैली मेरुत reason विशाखा पत्नम गुंतूर reason कोलम तिरवंत पूरम रिजन ये कुछ ऐसे industrial reason है भ वर्ड अब इनके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं iron and steel industry की तो बचो अगर हम बात करते हैं बैकबोन backbone of modern civilization की तो iron and steel industry को backbone of modern civilization कहा है यानि जितना भी development हुआ है या जितना भी विकास हुआ है या जितना भी infrastructure डेवलप हुआ है उसका जो मुख्या कारण है वो है iron and steel industry ठीक है iron and steel industry को basic industry भी कहते हैं basic industry के बारे में हम पहले भी बहुत कुछ पढ़ चुके हैं यहाँ पर हम इतना जान लेते हैं कि iron and steel industry से यह जो है iron ore से steel तयार किया जाता है और यहाँ पर क्या है उसी steel से machines and tools और इसके अलावा other useful और valuable product तयार किये जाते हैं तो अगर हमने पहले एक्जाम्पल लिया था iron ore का तो iron ore की अगर बात करें तो यह world के कई हिस्सों में पाया जाता है और ऐसा अनुमान लगाया गया है कि 65% machines and utensils machines and utensils यूटेंसिल होते बच्चे बरतन जो कि आपके किचन में यूज किये जाते हैं तो यहाँ पर यह 65% जो है वो स्टील से ही तयार किये जाते हैं ठीक है बच्चों अगर iron and steel industry पूरे वर्ड में आइरन और जो steel industry है वो पूरे वर्ड में जो है वो काफी फैली हुई है ठीक है अगर हम एक्जैंपल की बात करें जैसे इन यूएसे अलवामा स्टेर अट्लांटिक कोस्ट ग्रेट लेक्स रिजन और यह यह जो है कुछ इसके में प्रोड्यूसर्स है ठीक है अगर हम यू मुख्य एक्जैंपल है और अगर हम बात करें चाइना इंडिया जापान की तो यह कुछ ऐसी मिजर प्रोड्यूसर है जो की आइरन और स्टील का उत्पादन प्रोडक्शन करते हैं ठीक है तो अगर हम बात करें बचो अपने भारत की तो भारत में आइरन और स्टील का रूप मिनार का पिलर है वो रस्ट फ्री पिलर है यानि जिस में इसमें जो लगा हुआ माटीरियल है वो हमारी ही country यानि भारत में उसका production हुआ है ठीक है पहली iron and steel industry जो है 1907 में establish किया गया था जिसका नाम था TISCO यानि टाटा iron and steel company जो की साक्ची में located थी ठीक है और जो की आप जो है वो जार्खंट साक्ची यानि जमशेदपूर और अभी जो है वो जार्खंट state में है ठीक है बचो अगर हम भारत में कुछ मेजर लेवल के स्टील प्लांट देखें तो भारत में 10-10 यानि मेजर स्टील प्लांट है और 180 जो है वो माइनर स्टील प्लांट है और अगर इसको जो की अभी हमने पढ़ा जमशेदपूर में है इसके अलावा TISCO ठीक है यानि हमने उपर पढ़ा था इसके अलावा भी जो है IISCO यानि Indian Iron and Steel Company ये कहां है ये वेस्ट बेंगॉल में है वेस्ट बेंगॉल के बुरनपूर में है और ये भी Iron and Steel का बहुत बड़े लेवल पे प्रोडाक्शन करती है पाब्लिक सेक्टर में भी तीन स्टील प्लांट है जिनमें पहला बिलाई में है जो की चतिसगड में है दूसरा राउर केला में है जो की ओडिशा में है तीसरा जो की वेस्ट बेंगॉल में है और इनका जो management है यानि इनका जो यहां पर इनकी जो functioning है इन तीनों में वो से SAIL यानि सेल देखती है यानि Steel Authority of India Limited देखती है और ये ये वाली जो authority है यानि ये जो organization है वो under government काम करती है ठीक है वाजो नेक्स्ट हम इसी तरीके से अगर देखे तो भारत में छोटे और बड़े स्टील प्लांट पूरे भारत में फैले हुए है जो की जाने जाते है वहाँ पर iron ore को lime stall reserve किया जाता है और उससे बाद में production के अलावा भी चीज़े manufacture की जाती है इनके पास iron and steel ठीक है करने के लिए काफी सारे raw material available होते है रो माटीरियल के अ दूसरे और भी factor होते है जैसे thermal power, machines को चलाने के लिए electricity, cheap labor, कम price में काम करने वाले लोग, big market और अपना production आपने समान किया है उसको बेचने के लिए आपको market चाहिए होता है तो इन सब factor के होने के कारण भारत कई industry के लिए idle जगा बन चुका है यानि बाकी industry भी जो है वो भा भारत में अपनी industries को set up कर यह नि कई देशों की जो industries है ठीक है बजो नेक्स हम बात करेंगे Tata Iron and Steel Company जैसे की TISCO तो Tata Iron and Steel Company जो की हमने पढ़ा था वो कहां पर है जमशेदपूर में तो करीब 100 साल पहले ही TISCO को जमशेदपूर में established किया गया था सर जमशेद जी Tata के द्वारा ठीक है यहां एक बहुत ही बढ़िया शुरुआ थी क्योंकि इसमें लेट जमशेद जी नुसरवान जी Tata द्वारा एक नए city की जो है वो स्थापना की गई थी जो की अभी थोड़ देर पहले हमने पढ़ा था साक्ची बाद में उसको नाम दिया गया किसी इसका नाम दिया गया था जमशेद पूर जारखन तो उसके इस टेट था जमशेद ठीक है यह city जो थी यह जो शहर था अगर हम देखे यह जारखन की यह जो सिंग भूम डिस्टिक में लोकेटेड है यानि यह जो जमशेद पूर है यह जारखन की सिंग भूम सिंग भूम ठीक है यह जो शहर है चारो तरफ से डलमा हिल्स छोटा नागपूर प्लाट्ट्यू ठीक है और यहाँ पर सुबर नरेखा नरेखा एंड खारकई रिवर से घिरा हुआ है और यह नहीं दो नदियों से इस पूरे प्लांट में पानी जाता है उसकी डिफरेंट एक्टिविटीज के लिए तो जमशेदपूर के चारों तरफ का एरिया बहुत सारे मिनरल से भरा हुआ है जैसे अगर हम बात करें कोल फ्रॉम जरिया जरिया ठीक है उसी तरीके से आइरन ओर आइरन ओर लाइम स्टोन लाइम स्टोन मैंगनीज मैंगनीज ये इसको मिलता है जामा दोबा ठीक है इसके अलावा ये सारी चीज़े नावमूदी एंड वेस्ट बोकारो वेस्ट बोकारो ठीक है तो ये सारी चीज़ जो है यानि कह सकते है कि ये शहर जो है वो हर तरीके से बिल्कुल प्रॉस्पेरस है या फिर सम्रिध हैं एक सीज़ और बता दू यहाँ पर मैं कि यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा पीछे लेचलते हैं कि यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी के लिए इन दोनों ही नेटवर्क बहुत अच्छे हैं तो जहां पर जो फिनिश्ट प्रोडाक्ट है उनको असानी से कोलकाता पोर्ट तक ठीक है वो भेजा जा सकता है या ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है ठीक है बचो नेक्स्ट बात करता है कि जैंशेदपूर में सिर्फ आयरन और जैसे ट्रक्ट मैनुफेक्ट्रिंग इंडस्ट्री तिन की प्लेट बनाने की इंडस्ट्री आयरन शीट इंडस्ट्री लोकोमोटिव इंजन्स बनाने की इंडस्ट्री रेल वील स्लीपर जो की रेलवे के लिए तयार किये जाते हैं तो मैनुफेक्ट्रिंग के अलावा आ कि एकोनोमी अच्छी है और जिस कारण यह पूरा जो शहर है वहर तरीके से एकोनोमिकली जो है वह बहुत सम्रिद्ध है इंपॉर्डन चीज़ समझ लो कि वर्ल्ड की कुछ मेजर आयरन और प्रोड्यूसिंग कंट्रीज कौन कौन सी है तो पहले आती है चाइना ऐस्ट्रेल यह जो टॉपिक था हमारा आयरन और स्टील इंडस्ट्री का यह फिनिश हो रहा है अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे कॉटन टेक्स्टाइल इंडस्ट्री ठीक है बचो जहां पर हमने इस टॉपिक को बहुत ही डिटेल से समझा और कोई अगर डाउट रहे गया और समझनी है तो आप जरूर बताइए वह टॉपिक आपको दुबारा से समझना है ठीक है तो शलिए आप रिवाइस करके आईए तक तक हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे